दोस्तो न्यूज विलेज इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ चौदरी चरण से देखिए उपजलादकारी तैसील माट के शामने जो है कुछ लोगों का यहां धरना चल रहा है तो इन लोगों से पूछते हैं पाचीत करते हैं कि यह किस बिंदूओं पर और अपने इ फाजिनेता जी क्या नाम है आपका मेरा नाम छत्रपाल यह जो है आप रे अभिया जो है लोगों के साथ में गत्रत हो रहे हैं दरना किस बात बचला है आपका हमारा दरना हमारे मानने प्रधान जी है मोर्मकृ चौदरी मांट मुला के इनकी जो मांगे हैं इनकी मांग माट मूलाख खादर बांगर की जो ग्राम सवागी जमीने हैं उनको लेकर के इनका मानना ये है के ग्राम सवागी जमीन पर भूमाफिया लोगों ने कबजा कर रखा है और इनका कैई वार पत्रा चार व्यवार उपजलादकारी महुदय या तैसिलदार साव या जो तैसिल दिवस लगते हैं उनमें इनोंने पत्रा चार व्यवार किया ग्राम सवागी भूमी को भूमाफियाओं से मुक्त कराने के लिए जब कोई कहीं से सफलता नहीं मिला तो प्रधान जी को मजबूरन गाओं के लोगों के साथ जो मजदूर किसान हैं जो मजबूर हैं भूके हैं बिचारे गरीब हैं सोसित हैं ये सोसित समाज के लोग यहां पर प्रधान जी के साथ धरना दे रहे हैं जमीन भूमापियाओं से मुक्त कराने के लिए तो इसकी पहले भी कोई सकाथ आप ने की ये प्रधान जी ने अब प्रधान जी हम लोगों के साथ हैं कितना उनों के द्वारा पत्राचार व्यवार सम्मंदित अधिकारियों के साथ किया गया है वो डेटेल्स हैं उनके पास बहुत सारे कागल यहां रखे हुए हैं जिस तो मैं उपर से जो सरकार से जो कुछ यूजना आती है वो गरीबों को नहीं मिल पाती हैं दूसरी बात अभैद जमीन बहुत हैं किसी को मिल भी गई है तो उसको वापस छुड़ाई ली गई पिर भी दोबारा अब ऐसा है कि साथ हम दुखी हैं देखो मैं बीन वज़ा सा अब बुराफ आए मेरे में मैं अपनी को मैं कहां भी निवज़ा हूं जाए कि जमीन थोड़ी हमें भी मिली हुई है तो जो तासु जमीन थी क्या जो अन्पेदा होता है उससे वो थी वो थी वो जो है दाव ली गई साब हमें कुछ नहीं में पत्टे की साथ होगी आपके परदान जी है और इसमें माट मूला के प्रदान जी है और इनोंने काफी सिकायत करने के बाद इनको आस्वा से नहीं मिला जब कोई कारवाई आज तक नहीं हुई तो इनोंने जो है तीडत लोगों को ले करके और यहां SDM साब के सामरे इनोंने माट में धरना दिया है और यह यह चाहते हैं कि हमारी जमीन जो है गरीव लोगों की जमीन जो है और मुक्त कराई जाए और इनोंको अपनी जमीन पर हक दिया जाए